हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। जैसा कि आपको सीजीएल जो है 2019 का TIER-2 का एग्ज़ाम कंप्लीट हुआ, उसके बाद expected CUTOFF के बारे में ये वीडियो बनाना था, पर मुझे लगा कि ये जो FINAL CUTOFF मैं बनाऊं उसमें TIER-3 भी इंक्लूड हो, इसीलिए मैं TIER-3 का वेट कर रहा था। फिर इस वीडियो में मैंने सोचा कि अभी 2018 में जैसे पेपर हुआ था TIER-2 का, 10 दिन बाद उसकी कट ऑफ आ गई थी, उसकी आंसर की आ गई थी। तो आंसर की से आप सभी को अपने मार्क्स जो हैं 2018 में जो TIER-2 हुआ था उससे सबको पता चल गया। इसी तरह मैंने 2019 में आज जो कि यहाँ पर आपने जान रहे हैं कि TIER-2 का आंसर किया गया है, आप सभी को अपना मार्क्स पता चल गया होगा। अब मैं एक FINAL CUTOFF TIER-2, TIER-3 और एक जो FINAL CUTOFF आती है उसको लेके आपको EXPECTED CUTOFF बताऊंगा। ये कट ऑफ मैं 2017, 18 और 2019 में उसको कंपेयर, कंपेयर करके 2017 में क्या था सिनारियो, 18 में और 19 में क्या रहेगा उसको बताऊंगा। इसके साथ ही मैं आपको TIER-2 में जो पेपर हुआ 15, 16 नवंबर और 18 नवंबर का, उसमें क्या होगा, नॉमिनेशन मार्क्स क्या होगा, TIER-3 में क्या नंबर्स मिलेगा और TIER-4 में आपको आगे क्या करना है। तो ये वीडियो आपको कंप्लीट मैं एक EXPECTED CUTOFF और क्या analysis है उसको बारे में होगा ये वीडियो, इसीलिए बाकायदा इसमें कई सारे स्टूडेंट्स हैं उनके मार्क्स कई सारे ग्रुप स्टडी चैनल पर एक डेटा लेके पूरा बाकायदा चेक किया गया कि क्या-क्या EXPECTED CUTOFF हो सकता है, तो इसलिए इस वीडियो में को बनाने में टाइम लगा है। आइए अब मैं स्टार्ट करता हूं आपको 2017 के कट ऑफ से। तो जैसा कि आपको पता होगा 2017 में SSC CGL के 2017 में कट ऑफ जो गया था आपका 2017 में, 2017 में जो है मैं ये कट ऑफ वो बता रहा हूँ जो एक मिनिमम जो CGL की लास्ट पोस्ट है, लास्ट पोस्ट टैक्स असिस्टेंट, उस पोस्ट को मैं मान के चल रहा हूँ कि एक जो एवरेज स्टूडेंट है वो यदि उसको लास्ट पोस्ट CGL में पाना है तो उसकी कट ऑफ क्या होना चाहिए। तो मैं ये जो कट ऑफ है वो जान लीजिए, वो लिस्ट 3 और लिस्ट 4, मतलब एक ऐसा कट ऑफ जिसके बाद आपको पोस्ट मिल जाए वो कट ऑफ मैं यहाँ पर बताऊंगा, लिस्ट 3 और लिस्ट 4 का। और जो भी मैं डेटा बताऊंगा वो जनरल होगा, मतलब यूआर क्या मैं लेके यूआर कैटेगरी का लेके कट ऑफ होगा, उसके बाद आपको उसके अपने कैटेगरी वाइज कट ऑफ वो बन जाएगा। तो ये कट ऑफ आप इसको ध्यान से देखिएगा। 2017 में जो कट ऑफ बना था आपका, वो लिस्ट थ्री के लिए जो कट ऑफ बना था चार सौ छियानवे था। मतलब ये चार सौ छियानवे नंबर जो था आपको लिस्ट वन लिस्ट थ्री का कट ऑफ है, ये लिस्ट थ्री का कट ऑफ है, लिस्ट थ्री का कट ऑफ है। और ये कट ऑफ बना था आपको TIER-4 में, TIER-4 में बैठने के लिए। TIER-4 मतलब आपको जो आपका स्किल टेस्ट होता है उसको बैठने के लिए ये कट ऑफ लिस्ट थ्री का बना था। फिर उसमें कितने कैंडिडेट अवेलेबल हैं ये सब ये इन्फॉर्मेशन बना था। तो ये लिस्ट थ्री का कट ऑफ है। और जो लिस्ट फोर कट ऑफ बनती है उसमें कट ऑफ बना था आपका चार सौ अट्ठासी। ये है लिस्ट फोर का कट ऑफ, लिस्ट फोर का कट ऑफ चार सौ अट्ठासी है। तो इसमें कितने कैंडिडेट अवेलेबल हैं ये उसका कट ऑफ लिस्ट फोर में बना। तो आप देखते हैं दो हज़ार सत्रह में जब TIER-4 को कितने लोग बैठेंगे, उसमें tier one plus tier two plus tier three का मार्क लिस्ट थ्री के लिए बना है चार सौ छियानवे और लिस्ट फोर के लिए बना चार सौ अट्ठासी। पर जब पर जब आपका ये कट ऑफ फाइनल बनता है, दो हज़ार सत्रह का जब फाइनल रिजल्ट आता है, आप जब ये देखेंगे दो हज़ार सत्रह का फाइनल कट ऑफ आता है, जिसमें दो हज़ार सत्रह में आठ हज़ार पोस्ट थी, आठ हज़ार समथिंग कुछ पोस्ट थी, उसके लिए जब एक फाइनल कट ऑफ बना, मतलब मिनिमम मार्क्स जो चाहिए था यूआर कैटेगरी के लिए वो था 524 पॉइंट समथिंग था, 524 कट ऑफ था। मतलब इसके ऊपर जिसने 524 के ऊपर पाया वो सभी एक पोस्ट के लिए मिनिमम जो पोस्ट है, लास्ट पोस्ट है, उसको पाने के हकदार बने। तो ये था कट ऑफ यूआर का। ऐसे ही ये यूआर कट ऑफ है, तो ओबीसी का कट ऑफ आप जो फाइनल बनता है, ध्यान रखिए फाइनल कट ऑफ जो ओबीसी का बनता है उसमें आप दस नंबर माइनस कर लीजिएगा। और जो एस सी एस टी हैं वो अपना कट ऑफ जो भी यूआर का बनेगा उससे पचास नंबर माइनस कर लीजिएगा, वही कट ऑफ आपका फाइनल बनता है। ये फाइनल कट ऑफ बना है जब पूरा स्किल टेस्ट हो गया उसके बाद का ये कट ऑफ है पाँच सौ चौबीस नंबर यूआर का। अब हम आते हैं दो हज़ार सत्रह में जो अभी आपने पेपर दिया होगा दो हज़ार अठारह का, तो दो हज़ार अठारह का TIER-3 का, TIER-3 तक का जो कट ऑफ आया, जो कि भी TIER-4 आपका दिसंबर में है, उसके लिए कट ऑफ क्या बना आप देखिए। तो उसमें जो है लिस्ट थ्री तक कट ऑफ गया है पाँच सौ उनतालीस नंबर, 539 कट ऑफ लिस्ट थ्री का है ये। और यदि हम लिस्ट फोर की बात करते हैं, लिस्ट फोर की जो कट ऑफ बनी थी वो 512 नंबर है। ध्यान रखिएगा ये कट ऑफ मैं जो बता रहा हूँ ये यूआर का है, और जो भी FINAL CUTOFF बताऊंगा वो आप उसमें जैसे FINAL CUTOFF 2017 में चार पाँच सौ चौबीस नंबर था, तो उसमें आपको यदि आप ओबीसी कैटेगरी हैं तो आप 10 नंबर माइनस कर लीजिएगा, यदि आप एससी एसटी कैटेगरी हैं तो पचास नंबर माइनस कर लीजिएगा। मतलब ये फाइनल पोस्ट के लिए मिनिमम 524 नंबर था, इसके बाद आप को ये पोस्ट मिल जाती। तो ये जो मैं कट ऑफ बता रहा हूँ ये जनरल कट ऑफ है। तो पाँच सौ उनतालीस नंबर लिस्ट थ्री में गया था कट ऑफ जनरल का, और लिस्ट फोर में गया कट ऑफ 512 का। पर जब अब जो अभी जो कि अभी आपका लिस्ट फोर TIER-4 जो है अट्ठारह दिसंबर में है, इसी दिसंबर में होगा आपका, तो उसके बाद एक FINAL CUTOFF आएगी। तो आप यदि देखेंगे कि 2017 में जब चार सौ छियानवे नंबर था लिस्ट थ्री के लिए, पर कट ऑफ जब फाइनल बना है मिनिमम पोस्ट के लिए तो उससे 30 नंबर ज़्यादा था, 30 नंबर का फ़र्क बना है FINAL CUTOFF में। तो आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि पाँच सौ उनतालीस नंबर यदि लिस्ट थ्री में कट ऑफ गया है लिस्ट थ्री का 2018 में, तो इसमें पोस्ट थी 8000 और इसमें 2018 में पोस्ट है 11000 के समथिंग, जो कि बढ़ भी सकती है। तो इसलिए यदि कट ऑफ भी यदि जाना होगा FINAL CUTOFF, तो वो साढ़े पाँच सौ के समथिंग जाएगा। आप इसमें प्लस माइनस फाइव भी कट ऑफ कर, कर सकते हैं, 555 में जा सकता है, 545, पर इतना कट ऑफ तो 2018 में मिनिमम पोस्ट को पाने के लिए इतना होगा। आप ये कट ऑफ कैसे बनता है, उस साल में कितने पोस्ट हैं, FINAL CUTOFF जो गया है आफ्टर TIER-3 वो क्या है, तो उसके बाद ये कट ऑफ आपका आता है। अब आप सोचिए कि लिस्ट थ्री में ही 2018 में 15,000 कैंडिडेट, सभी कैटेगरी की मिला के 15,000 कैंडिडेट अवेलेबल हैं, सीट है आपकी 11,000, तो सोचिए 15,000 तो लिस्ट थ्री में ही है और बाकी अभी लिस्ट वन लिस्ट टू में यदि आप जोड़ लें 20,000 भी लोग होते हैं तो 11,000 पोस्ट है। तो मतलब लिस्ट थ्री को जो क्वालिफाई करेगा वही ही आपके 11,000 vacancy के अंडर में आएगा। तो आप ये जान लीजिए कि आपको लिस्ट फोर का जब कट ऑफ है 512 नंबर, इसकी अहमियत ही नहीं रह जाती, क्योंकि पाँच सौ उनतालीस नंबर तो लिस्ट थ्री का कट ऑफ चला गया है, लिस्ट थ्री में ही 15,000 कैंडिडेट अवेलेबल हैं और अभी लिस्ट वन और लिस्ट टू बाकी है, तो 20,000 भी चल गए और 11,000 पोस्ट है, तो इसका मतलब पाँच सौ उनतालीस के ऊपर जिसका भी नंबर जाएगा साढ़े पाँच सौ नंबर ये कट ऑफ बनेगा 2018 का फाइनल, इसी के अराउंड होगा कट ऑफ। इसको जो पार करेगा वही फाइनल पोस्ट आपका 2018 में ये पाएगा। ठीक है, अब हम आते हैं अपने 2019 को की कट ऑफ को। अब 2019 की कट ऑफ यदि आप जानना चाहते हैं तो आप कट ऑफ देखेंगे कि 2019 में कट ऑफ क्या थी आपकी। तो 2019 में जो कट ऑफ बनेगी, पहले तो हम बात करते हैं टीयर वन की। 2019 का टीयर वन भी इस बार का पेपर इजी से मॉडरेट था। पेपर में टफ जो 2018 या 2017 से कंपेयर करें तो उसकी जो पेपर टफ था वो उतना नहीं था। तो टीयर वन में यदि हम मानते हैं एवरेज स्टूडेंट भी है उसने डेढ़ सौ नंबर पाया है, डेढ़ सौ नंबर उसका टीयर वन में बना है। अब TIER-2 की बात आते हैं 2019 की। TIER-2 में, TIER-2 में इस बार जो अभी पेपर हुआ है TIER-2 में 2019 का, एक बना है पंद्रह सोलह नवंबर का, पंद्रह सोलह नवंबर और अठारह नवंबर को TIER-2 का पेपर हुआ। पर इस बार क्या हुआ कि पंद्रह नंबर सोलह नंबर का जो पेपर बना वो अट्ठारह के कंपैरिजन में थोड़ा कैलकुलेटिव था। और ऐसा हुआ कि दो अट्ठारह, जो अट्ठारह नवंबर का पेपर हुआ वो CGL में यदि हम पिछले तीन साल से कंपेयर करें तो ईजिएस्ट पेपर था। मतलब यहाँ पर यदि किसी ने स्टूडेंट्स ने एक मंथ पहले भी पढ़ाई की है तो वो 180 के कट ऑफ को भी अचीव कर ले रहा है। अब यदि किसी टॉपर ने पढ़ाई की होगी तो सोचिए कि अभी आज रिजल्ट आया है, टीयर रिजल्ट मतलब आंसर किया है, तो जहाँ तक आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे स्टूडेंट ने 200 नंबर 18 नवंबर के 18 नवंबर के स्टूडेंट ने 200 200 नंबर मैथ में अचीव किए। अब आप 18 नवंबर के जो स्टूडेंट हैं यदि उनका आप एवरेज नंबर देखेंगे तो 180 प्लस है, और 15-16 नवंबर के क्योंकि पेपर कैलकुलेटिव आया था, पर यदि एवरेज नंबर 150 है, 150 नंबर भी एवरेज है। हम ये मान के चल रहे हैं कि 150 नंबर एक एवरेज स्टूडेंट ने, क्योंकि लॉकडाउन में अच्छा खासा आपको टाइम मिला है TIER-2 देने के लिए, तो 150 नंबर है और TIER-2 का जो अठारह नवंबर का 180 नंबर है। अब बहुत लोग पूछते हैं कि क्या नॉर्मलाइज मार्क कितना होगा, तो जैसा कि CGL SC ने खुद ही अपने नोटिफिकेशन में लिख रखा है कि वो पेपर को नॉर्मलाइज करेगा यदि किसी का शिफ्ट ईजी या टफ है, तो आप इसको लेके बेफिक्र रहिए। और कट ऑफ यदि आपका इसमें डेढ़ सौ नंबर है तो आप यदि रॉ मार्क डेढ़ सौ है तो आप ये मान के चलिए आपका प्लस तीस नंबर नॉर्मलाइज होके बढ़ना तो तय है। यदि अट्ठारह वालों का एवरेज अटेम्प्ट 180 प्लस ऊपर जाता है तो आप ये मान के चलिए। अब हम आते हैं कि मैं ये, ये तो मैथ का पेपर था, इंग्लिश का पेपर भी इस बार का सभी ने 170 मार्क्स को अचीव कर लिया है। तो पेपर जो है तीनों दिन में 15, 16, 18 नवंबर में पेपर आपका ठीक था। अब आते हैं एक, जैसा कि मैंने बताया टीयर वन में आपका 150 नंबर कट ऑफ है एवरेज स्टूडेंट का जो कि पाएगा। अब यदि हम TIER-2 में आते हैं 2019 में, तो आप ये देखें कि यदि 150 नंबर आपने टीयर वन में अचीव किया है, 150 नंबर, और यदि हम मान के चलते हैं 170 नंबर आपका सभी का 170 नंबर जो है मैथ में एक जो फाइनल अभी आपका नॉर्मल होकर बनेगा 170 बनता है एवरेज स्टूडेंट का कट ऑफ। 160 मान लेते हैं आपका इंग्लिश में बनता है, यदि इंग्लिश में 160 मान के चलते हैं तो आपका ये जो है 480 के अराउंड कट ऑफ बनेगा TIER-2 तक। अब आते हैं, ये तो TIER-2 तक एवरेज कट ऑफ है 480, ये जान लीजिएगा ये 480 कट ऑफ है, इसमें 2019 का है। अब, अब आप ये जान लीजिए, जैसा कि मैंने आपको बताया 2017-18 में ही लिस्ट 3 में ही इतने ज़्यादा स्टूडेंट अवेलेबल हो जा रहे हैं कि लिस्ट 4 में जो स्टूडेंट हैं उनके उसमें मतलब यदि आप देखते हैं 2018 में ही लिस्ट 3 में 15,000 कैंडिडेट अवेलेबल हैं, 11,000 vacancy है, तो ऊपर तो उसके ज़्यादा कैंडिडेट अवेलेबल हैं तो लिस्ट 3 वाले ही वो सीट को पा लेंगे। और लिस्ट 4 का चांस बहुत ही इसमें रेयर बचता है। ये जिस, जो भी सेलेक्ट हुआ 2017 में, आप उनसे इसको चेक कर सकते हैं कि कितने लोग लिस्ट 3 वाले ही उसमें पोस्ट में गए हैं। तो ये मैं जो कटाफ बनाऊंगा ये आप समझ लीजिए कि लिस्ट 3 का ही कटाफ मैं बनाने जा रहा हूँ, मतलब ये मिनिमम पोस्ट के लिए ही कटाफ बनेगी कि इसके बाद आपको एक सीट मिल जाए। तो ये 480 नंबर ये कटाफ बना है, ये TIER-3 तक का कटाफ है। कहाँ तक का? टीयर, TIER-2 का कटाफ, TIER-2 तक का। अब जैसा कि आप देखते हैं इस बार का TIER-3 का पेपर जो है, TIER-3 में एक टॉपिक आ गया था EIA का, जो कि उस टॉपिक को बहुत से स्टूडेंट्स ने इन्वायरमेंटल पोल्यूशन पर लिख दिया। अब वो TIER-3 में भी एक नया मोड आएगा। TIER-3 का मार्क्स बहुत से लोगों ने TIER-3 में जो आया था EI उस पर गलत लिख दिया है। तो जहाँ TIER-3 में आपको एवरेज नंबर 60 मिलता था, 60 नंबर आपको एवरेज हर स्टूडेंट को, चाहे वो हिंदी मीडियम हो चाहे इंग्लिश मीडियम हो, 60 नंबर तो मिलता था। पर इस बार जैसा डिपेंड करेगा कि इसे प्रिसाइज राइटिंग था पचास नंबर, तो उसमें यदि हम मान लेते हैं कि आपको तीस नंबर ही मिलता है, तीस नंबर प्लस, और यदि एग्जामिनर आपका जो ई आई पर यदि किसी ने गलत लिखा है तो वो आपको यदि वो जीरो भी दे सकता है पचास में से, और दस बीस नंबर भी दे सकता है, पर जहाँ तक उम्मीद है इतना वो नहीं करेगा और आपको वो TIER-3 में जो क्वालिफाइंग मार्क्स उसे पास करेगा ही। तो आप ये मान के चलिए कि यदि किसी ने एवरेज भी स्टूडेंट है तो उसको 40 से 50 मार्क्स के बीच में नंबर TIER-3 में मिलेगा। अब यदि हम मान के चलते हैं कि 50 नंबर भी एवरेज एवरेज स्टूडेंट मिल जाता है तो एक FINAL CUTOFF बनेगा जो कि होगा आपका 530 नंबर, 530 नंबर। अब आप ये सोच के चलिए कि 530 नंबर तो आपका ये कट ऑफ बना है, पर इस बार पेपर आपका इजी था, 530 नंबर तो ये कट ऑफ गया है। अब यदि ये कट ऑफ आपका ये लिस्ट 4 का कट ऑफ बनता है तो लिस्ट 4 का कट ऑफ आप 20 नंबर एक्स्ट्रा मान लीजिए 530 से। हम वो सिनेरियो मान के चल रहे हैं जिसमें एक स्टूडेंट को इतना नंबर लिस्ट 4 में आएगा, लिस्ट 4 का ये है, और लिस्ट 3 में जो कट ऑफ बनेगा यदि 530 नंबर, जैसा कि हमने अभी यहाँ जोड़ा था 530 नंबर, तो ये कट ऑफ जो है आपका यदि लिस्ट 3 का ही बनता है तो हम मान लेते हैं 560 के अराउंड, लिस्ट 3 560 और लिस्ट 4 आपका 530 मान लेते हैं। पर जब आप जानते हैं एक FINAL CUTOFF बनता है एक मिनिमम पोस्ट को पाने के लिए, तो लिस्ट 3 में ही इतनी कैंडिडेट अवेलेबल हैं कि वो उस पोस्ट को, जो कि आपकी इस बार 2019 के vacancy भी साढ़े आठ साढ़े आठ हज़ार के समथिंग है, तो उसको देखते हुए जो कट ऑफ है वो FINAL CUTOFF बनेगा आपका 575 के अराउंड कट ऑफ बनेगा। यदि वर्स्ट केस भी मानते हैं, यदि पेपर इतना इजी आया है कि और सभी ने अटेम्प्ट किया है, तो वर्स्ट केस में ये कट ऑफ आपका 585 जाएगा। अब आप ये ध्यान रखिएगा, ये 570 कट ऑफ आपका इतना तो जा सकता है, मिनिमम है 570 कट ऑफ। ये मैं FINAL CUTOFF बता रहा हूँ, टीयर 1 2 3 4 के बाद जो फाइनल पोस्ट बनता है, ये वर्स्ट जो ये मिनिमम कट ऑफ है। मैक्सिमम कट ऑफ भी यदि वो जाना चाहेगा लिस्ट 3 के बाद का कट ऑफ एक मिनिमम पोस्ट को पाने के लिए, तो वो 585 के अराउंड रहेगा इस बार कट ऑफ, पेपर के लेवल को देखते हुए, नंबर ऑफ vacancy को देखते हुए। इसमें मैं आप प्लस माइनस फाइव को भी कर सकते हैं, 580 भी जा सकता है, 590 भी। तो यदि कोई स्टूडेंट इसके अराउंड है 575 और 585 के आसपास, ये यूआर कैटेगरी का मैं बता रहा हूँ, वो स्टूडेंट अपने आप को टी जो TIER-4 है उसके लिए तैयार करे। मैं मतलब इतना आपको बता सकता हूँ कि आप यदि ये मांग के चलते हैं कि आपका कट ऑफ, जैसे अभी आपने अपना टीयर 1, TIER-2 और TIER-3, यदि आप TIER-3 में प्राय संभव भी जोड़ लेते हैं तो आपका बहुत सारे स्टूडेंट का TIER-3 मिला के साढ़े पाँच सौ तो बन रहा होगा, साढ़े पाँच सौ के समथिंग आ रहा होगा। अब इसमें आप मान के चलिए कि कट ऑफ तो इतनी तो एवरेज एवरेज स्टूडेंट का इतना आ रहा है, तो कट ऑफ तो हमेशा उससे ज़्यादा जाती है। अभी मैंने 17-18 का दिखाया है, तो आप ये कट ऑफ तो मान के चलिए कि 575 जो मैं बताया हूँ ये मिनिमम जा सकती है, और 585 लिस्ट 3 के कट ऑफ बता रहा हूँ ये मैक्सिमम जा सकती है। इसमें प्लस माइनस फाइव भी आप कर सकते हैं। यदि, यदि कोई लिस्ट 3, यदि, यदि TIER-3 में यदि मार्क्स कम ना कटे तो फाइव सेवन कम कट गए तो 575 ज़्यादा मिल गए तो 585 के अराउंड कट ऑफ बनेगा। तो मैंने आपको 2019 का कट ऑफ बता दिया है। 2019 में यूआर कट ऑफ है, वर्स्ट केस में बताया हूँ कितना, 575 और 585 जो है ये वर्स्ट केस में मिनिमम कट ऑफ, ये मैक्सिमम कट ऑफ यूआर का है। और ओबीसी का कट ऑफ बनेगा, मैंने बताया है, आप यदि FINAL CUTOFF देखेंगे, FINAL CUTOFF बता रहा हूँ, तो माइनस टेन कर दीजिएगा इसी कट ऑफ में। यदि एस सी एस टी है वो तो वो अपना 50 नंबर इसमें से माइनस कर दे इसी कट ऑफ में से, जो कि 2019 का कट ऑफ बनेगा। अब ये 2019 आपका, ये सभी 17-18 को मैंने कंपेयर करके दिखाया है। आप अपने मार्क्स जो भी आपने आज आपका आंसर किया है उसको कमेंट करके आप लोग कमेंट में करिए और खुद देखेंगे कि कितने स्टूडेंट जो है एवरेज मार्क कितना TIER-2 तक पा रहे हैं। आप अटेम्प्ट, आपका जो अटेम्प्ट है TIER-3 में वो अभी रिजल्ट आएगा उसके बाद ही पता चल पाएगा, पर एवरेज मार्क्स आप पचास नंबर मान के चल सकते हैं। तो मैं आपको आज जिनका भी आंसर की आया, आप सभी ने अच्छे मार्क्स अचीव किए हैं, तो आप इस कट ऑफ को एक मान के चल सकते हैं कि इतने के कट ऑफ ये जाएगा। यदि आप मेरे वीडियो से संतुष्ट हैं, इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने मार्क्स को शेयर करिए। और यदि आपको लगता है कि ये कट ऑफ नहीं जाएगा तो आप प्रीवियस ईयर के कट ऑफ जो हैं उसको देख सकते हैं। ये जो मैंने है बाकायदा एक फुल स्टडी, फुल एनालिसिस किया है। कई सारे यूट्यूब चैनल हैं, कई सारे उस स्टडी चैनल, उनके स्टूडेंट्स का डेटा लेके ये मैंने आपको बताया है। अभी आपका TIER-4 आने वाला है, TIER-4 आप अभी से उसकी तैयारी कीजिए। जिसका भी टाइपिंग है, जिसका भी सीपीटी है, आप लग जाइए यदि आपको उम्मीद है। यदि जिसने भी अभी तक TIER-1 प्लस TIER-2 550, पाँच साढ़े पाँच सौ नंबर यूआर कैटेगरी में जो अचीव कर लिया है, और बाकी मैंने बताया कि ओबीसी का आप यदि ओबीसी हैं तो आप TIER-2 तक आप अपना उनका 30 नंबर कम हो जाएगा, और यदि एस सी एस टी है तो उनका आपका पचास साठ नंबर कम हो जाएगा। मैंने ये बताया, ये आपको जान लीजिए, ये मैंने FINAL CUTOFF बताया कि आप इस पर एक पोस्ट जो है लास्ट टैक्स असिस्टेंट वो पा जाएंगे। यूआर कट ऑफ है जो कि इतना बनेगा, और जो FINAL CUTOFF बनता है उसमें ओबीसी इतना और एस सी एस टी का, ये मैंने पूरा FINAL CUTOFF बनाया। और TIER-2 में जब आप जाते हैं तो TIER-2 में जनरल का कट ऑफ जितना रहता है उससे 30 नंबर कम ओबीसी और उससे सत-, 70 नंबर कम एस सी एस टी का होता है। तो आप उसके अकॉर्डिंग आप अपने कट ऑफ को मेरे जो कट ऑफ प्रेडिक्शन उससे कंपेयर कर सकते हैं। तो चलते हैं, आप, मैं आप सभी को आपके 2019 में जो भी आगे आने होने वाला पेपर है, 2018 वाले जो सिलेक्ट हो चुके हैं उनको आपके पेपर आने के लिए उसको मैं चाहूँगा कि आप अपना बेस्ट दें और इसी साल आप नया नेक्स्ट ईयर आप एक अच्छी पोस्ट CGL में पा सकें। और जिनका भी लगता है वो नहीं हुआ है वो अपनी 2020 में जो भी पोस्ट आएगी उसके लिए तैयारी करते रहें। ये जान लीजिए आपको CGL में सेलेक्ट होने के लिए आपकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। आप बहुत से स्टूडेंट को देखेंगे जो इस बार 2019 में सेलेक्ट हुए हैं, जिनके 200 में 200 नंबर आए हैं, वो 2017 से ही स्टडी कर रहे हैं। वो बहुत ही ज़्यादा मेहनत, बहुत ही ज़्यादा कंसिस्टेंसी से ही वो यहाँ तक पहुँचे हैं। और आप सभी भी जो है CGL में सेलेक्ट हो सकते हैं। बस आप अपनी कंसिस्टेंसी और अपनी मेहनत को पर विश्वास करिए कि हाँ मैं सेलेक्ट हो सकता हूँ यदि आपने सही दिशा में मेहनत की है। तो चलिए आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आपको यदि मेरा वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद।